हेलो एवरीवन एंड स्वागत है आपका Perfume School में। मेरा नाम है वैभव और आज इस वीडियो में हम फाइनली बात करने वाले हैं अजमल की आर्टिसन सीरीज़ के दो परफ्यूम्स के बारे में। ये वो दो परफ्यूम्स हैं जो मुझे इन छः के छः परफ्यूम्स में से सबसे अच्छे लगे, सबसे बेहतर लगे और मुझे लगा कि इनको आप तक पहुंचाना काफ़ी सही रहेगा एंड काफ़ी ज़रूरी भी हो सकता है। नाउ इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि करीब अस्सी परसेंट लोग जो मेरे वीडियोस देखते हैं वो सब्सक्राइब ही नहीं करते हैं, तो प्लीज़ सबसे पहले तो एक सेकंड लगेगा, इस वीडियो को लाइक कर दो, क्योंकि लाइक करोगे तो ये और लोग तक पहुंचेगा। दूसरी चीज़, इस वीडियो को आप सब्सक्राइब कर दें एंड अगर इस वीडियो के थ्रू मुझे 200 सब्सक्राइबर्स मिलते हैं, जो मैं आपको लाइव सेशंस में दिखा सकता हूँ कि कितने मिले हैं, लेकिन अगर इस वीडियो से मुझे 200 सब्सक्राइबर्स मिल गए तो मैं इन दोनों परफ्यूम्स का गिव अवे कर दूंगा। सही है ना? मैं वैसे 5000 सब्सक्राइबर्स पे गिव अवे करने वाला था, बट आ, क्योंकि इनके लिए आप लोगों ने बहुत कमेंट्स किए एंड वेट किया, सो I thought इनका कर सकते हैं हम गिव अवे। तो करीब ईजीली मतलब ऐसे 1500 लोग होंगे जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया होगा इस वीडियो को देखेंगे, तो बस 200 सब्सक्राइबर्स मुझे चाहिए इस वीडियो पे and I will give away both of these perfumes. तो आज हम बात बेसिकली करने वाले हैं leather noir and patchouli haze की। I think uh, मेरे लिए ज़्यादा इंटरेस्टिंग Leather Noir है, तो मैं इसको बात के लिए रखूँगा। पहले हम शुरू Patchouli Haze से करेंगे, ठीक है। मैं इसका आपको बॉक्स दिखा देता हूँ कैसा है। एक सिंपल सा कार्डबोर्ड बॉक्स है, जैसे फ्रेंच परफ्यूम्स का अक्सर आता है। इस साइड पे नोट्स मेंशन्ड है, यहाँ पे बाकी जो पूरी सीरीज़ है उसके नाम मेंशन्ड है, पीछे यहाँ पे बाकी इंग्रेडिएंट्स वगैरह वाली चीज़ें जो होती है, बैच कोड वगैरह, ये सब बेसिक चीज़ें यहाँ पे मेंशन्ड है। बीच में पापा का कॉल भी आ रहा है, फ़िलहाल काट देंगे। मैंने इसको ढंग से स्टडी किया है पिछले दो हफ्ते में। दो हफ्ते पहले हमारा फर्स्ट वीडियो आया था जब ये मुझे पैकेज रिसीव हुआ था, तो मैंने इसके अच्छे से नोट्स बनाए हैं, मैंने इनको लिखा हुआ है। सो, आपके लिए फ़िलहाल मैं इसको पहले स्प्रे करता हूँ, ठीक है, ताकि आप देख पाएँ कि ये बस ये थोड़ा लीक सा हुआ है, बट ठीक है। ढंग का प्रेशराइज्ड एटमाइज़र, मतलब पाँच सौ रुपये का है ये परफ्यूम। एंड अभी जब मैं इसको जज करूँगा तो मैं इसको जज भी पाँच सौ रुपये के हिसाब से करके आपको समझाता हूँ, ठीक है। जो यहाँ पे नोट्स लिखे हैं that are lemon, rosemary, then heart में पचोली लैब्डेनम एंड बेस में मस्क एंड टोबैको। अब देखो, लिखा तो बहुत कुछ जाता है, बट हमें फ्रेगरेंस अपने हिसाब से जज करनी ही पड़ती है अल्टीमेटली कि कैसी खुशबू आ रही है। नोट से कुछ बहुत ज़्यादा समझ हमेशा नहीं आता है।
So the moment you spray this, हल्की सी हल्की सी, ये बहुत ज़्यादा सिट्रस नहीं है, बहुत हल्का सा there is a citrusy element जो आपको सूंघने को मिलता है। और उसके पीछे अगर ये रोजमरी मेंशन भी है, बट रोजमरी एग्जैक्टली कैसा होता है, it is not very herbaceous kind of a note, समझ रहे हो आप? तो पता चलता है कि कुछ फ्लारी सा और पाउडरी सा एस्पेक्ट है, फ्लावर एंड पाउडर कहीं ना कहीं मिक्स हो रहे हैं, उनमें एक हल्की सी मिठास है। बट ये जो इसका टॉप नोट है ये काफ़ी जल्दी निकल जाता है, मुश्किल से दो से तीन मिनट का ये ओपनिंग है यहाँ पे निकलते ही। और let me tell you, ये ओपनिंग एक पाँच सौ रुपये की फ्रेगरेंस से मेरी एक्सपेक्टेशन नहीं थी। अल्कोहल ब्लास्ट नहीं मिलता, अल्कोहल ब्लास्ट आ, मैं कहूँगा ना मात्र है, मतलब एक या दो सेकंड का है जो कंसिडर नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो एनी वे किसी भी परफ्यूम में आपको मिल ही जाता है। और पफा है वैसे तो ये कॉन्सेंट्रेशन। उसके बाद this goes into the direction of labdanum labdanum and patchouli. उसको मैंने डिफाइन ऐसे किया कि slightly dry woody and powdery sweet. तो यहाँ पे पचोली की वजह से you get that dry woody aspect जो होता है। लेकिन जब मैं इसको सूंघता हूँ तो जो एक इमेजरी मेरे दिमाग में बनती है वो इमेजरी बनती है कि मैं एक खुले मैदान में, बहुत ही खुला मैदान है और सितंबर टाइप का मौसम है, तो बहुत गर्मी नहीं है, ठंड भी नहीं है, और जो घास है वो एग्जैक्टली ग्रीन नहीं है लेकिन सूखी हुई भी नहीं है, हल्का सा वो ड्राई वुडी जैसी ग्रास नहीं हो गई होती है, एक उस टाइप की ग्रास का मेडो आप मान सकते हो, उसमें आप चल रहे हैं और हवा उड़ के आपको लग रही है, एंड उसी में कहीं ना कहीं हल्का सा लैवेंडर की खुशबू है। तो लैवेंडर की खुशबू एक बार्बर शॉप खुशबू होती है, जो अगर आप बचपन में जब भी हम बार्बर के पास जाते थे तो एक बिना नाम का पाउडर वो हमें लगा देते थे हर जगह, याद ही होगा जब यहाँ पे ब्लेड मारते हैं तो एक पाउडर की खुशबू मार देते थे, that is very lavender heavy powder होता था वो। वो हल्का सा पाउडरी एस्पेक्ट यहाँ पे लैवेंडर का mix with a lot of woods from patchouli and labdanum, and labdanum में ही एक स्वीटनेस होती है, तो वही लैवेंडर का barber shoppy element with some sweetness and some dry woods आपको यहाँ पे मिलता है, और this is also very खूबसूरत। पर्सनली अगर मैं कहूँ, अच्छा पहले पहले मैं ड्राई डाउन पे ले जाता हूँ। ड्राई डाउन में जब हम आते हैं तो हल्का सा वाइट मस्क जो है वो इसके साथ अटैच हो जाता है और वो एक वाइट मस्की फ्लोरल हल्की सी स्वीट खुशबू यहाँ पे रह जाती है। And this is what the dry down then carries. जब आप इसको सुन रहे होंगे तो आपको समझ आ रहा होगा कि this is not exactly a very masculine और मतलब मैस्कुलिन ओरिएंटेड भी नहीं है ये, बहुत ज़्यादा मैनली खुशबू भी नहीं है। एट द सेम टाइम ये बहुत ज़्यादा फेमिनिन लीडिंग भी नहीं है। तो ये काफ़ी यूनिसेक्स ब्लेंड एक मुझे यहाँ पे मिलता है, जो यूनिसेक्स ब्लेंड बहुत मैस्कुलिन लीडिंग नहीं है, एक्चुअली बहुत ही ज़्यादा यूनिसेक्स खुशबू यहाँ पे। एंड जितने ये सारी खुशबुएं थी उनमें से ये मुझे एक ऐसा लगा जो बहुत ही ईजी परचेज हो सकता है and this is something you can actually gift to your girlfriend as well. I know girlfriend sister किसी को भी दे सकते हो और ये उनके लिए एक रेगुलर ऑफिस वेयर या घर पे लगाने वाली एक अच्छी खुशबू हो सकती है। और 500 रुपये की ये खुशबू है, चाहे आप इनकी वेबसाइट पे देखें, अमेजोन पे देखें, जहाँ पे भी आपको अवेलेबल हो जाए। मेरे हिसाब से एक अच्छी खासी खुशबू। प्रोजेक्शन की अगर मैं इसकी बात करूँ तो ये प्रोजेक्ट करीब करीब एक घंटे तक करेगी, बट स्टार्टिंग के 10 मिनट ये अच्छा खासा आपके तक आएगी। 10 से मैं कहूँगा 20 मिनट भी ये तुम तक आती है। खुद अगर मैंने यहाँ पे भी लगाई हो, मुझे मूवमेंट्स के दौरान पता चलेगा कि हाँ एक थिक बबल मेरे अराउंड बना हुआ है, तो इसका एक अच्छा थिक बबल बनता है। That carries for around 20-30 minutes and then rest of the time ये थोड़ा प्रोजेक्ट करता जाता है, तो एक सवा घंटा ये अच्छा खासा प्रोजेक्ट करेगा। Lasting on the other hand, जब मैंने पहले ये फ्रेगरेंसेस मंगाई थी और द रीज़न मुझे इनका रिव्यू करने में इतना टाइम लगा is because मुझे टेस्ट करना था कि इनकी खुशबू कितनी खिल के आएगी, इनकी परफॉर्मेंस कितनी खिलेगी। And this is the reason I tell everyone कि जैसे ही खुशबू आपके पास आती है उसको जज मत करो, हफ्ता भर तो उसको पड़े रहने दो स्प्रे करने के बाद, देन उसको जज करने में हफ्ता भर लगाओ, you will understand कि फ्रेग्रेंस क्या कहना चाहती है आपसे। तो अजमल जैसे ब्रांड से मैं इतना तो एक्सपेक्ट करता ही हूँ कि they are making something better. Starting में तो मैं डिस्कार्ड करने वाला था, I was like इनका रिव्यू बनाना बनता है नहीं बनता, क्योंकि परफॉर्मेंस नहीं मिल रही थी, बट अब जब मिलने लगी तो मुझे समझ आया। तो प्रोजेक्शन मैंने आपको बताया सवा एक घंटा। Longevity on the other hand 6 to even 8 hour push करता है ऑन योर क्लोथ्स। लास्ट का जो सातवां आठवां घंटा है वो इसका जो मस्की एलिमेंट है वो रह जाता है, बट स्टार्टिंग के 5 से 6 घंटे मुझे ये ढंग से, मैं आजकल यहाँ टेस्ट करने लगा हूँ फैब्रिक पे, यहाँ पे तो मूव करते हुए सियाज भी महसूस होता है, स्मेल भी आती रहती है और अप क्लोज तुम स्मेल भी कर सकते हो। यहाँ मुझे इसका करीब करीब 5 से 6 घंटे ढंग से समझ आया कि हाँ ये अभी भी पचूली लैबडनम वाले अपने लेवेंडर वाले फेज़ में है। सातवें आठवें घंटे में ये अपने मस्की एलिमेंट में चला गया एंड वो टिका, वो इवन मैं कहूँगा 9 में 10वें घंटे तक टिका, बट इतना प्रोमिनेंट नहीं था।
तो सिक्स टू एट आवर्स आप इसकी लॉन्जेविटी भी मान सकते हैं। In that regards this to my nose is a very good fragrance. Indian houses जो इस प्राइस रेंज में perfumes बनाते हैं उनसे मुझे इसकी क्वालिटी बेटर लगी है। Now let's move on to my favourite from the lot, which is Leather Noir. ठीक है, सेम बॉटल, अभी भी आज फ्रेगरेंस ऑफ द डे ये था। Okay, let's go ahead and spray it. मैं वैसे आजकल स्किन पे, अ, परफ्यूम स्प्रे करना प्रेफर नहीं करता, स्पेशली सस्ते fragrances, but just for the sake of the video I do it. क्या बात है, बढ़िया प्रेशराइज्ड एटमाइजर। ये fragrance <laughs> the moment you spray it you know कि तुम कहाँ पहुँच गए हो। तुम पहुँच गए हो dior sauvage की कैटेगरी में। Dior Sauvage, some maybe some early opening facet of Dylan Blue, but not really. Let's, let's stick to Dior Sauvage. खुलते ही पहले तो मैं बताता हूँ, इस पे लिखा है बर्गमॉट, मैंड्रिन, हार्ट नोट में कार्डमम एंड एलएमए ऑयल और बेस नोट में leather and cedarwood. The moment it opens तुम्हें समझ आता है कि ओपनिंग में ही बर्गमॉट, हल्का सा बैकग्राउंड में हल्का सा pink pepper and a lot of ambroxan और हल्की सी एक ऑयली फील, जो यहाँ पे एलिमी ऑयल लिखा है। अब मुझे नहीं पता एग्जैक्टली एलिमी ऑयल स्मेल कैसा करता है, but there is a slight tinge of some oiliness जो आपको फील होगी बैकग्राउंड में, वेरी हल्की, मतलब पाँच percent, but very citrus heavy with a with some pepper. तो ये पेपरी सिट्रस है और नीचे आपको खूब सारा एम्ब्रोक्सिन दिया है। अब एम्ब्रोक्सिन कैसा स्मेल करता है, मैं एम्ब्रोक्सिन को कैसे डिफाइन करता हूँ, मेरे ख्याल से इससे समझ आ जाएगा। आप एल्यूमिनियम ले लो, एल्यूमिनियम को ठंडा करो, बहुत ज़्यादा ठंडा करो उस एल्यूमिनियम को, और उसमें हल्का सा, हल्का सा सॉल्टी एल्यूमिनियम हो, ठीक है, हल्का सा सॉल्टी ठंडा एल्यूमिनियम हो, एंड उसमें एंड एल्यूमिनियम में ना there is this sweetness जो आपको सूंघने में आती है, तो उसको हल्का सा स्वीट कर लो आप एल्यूमिनियम को, ठीक है। तो स्वीट, हल्का सा सॉल्टी और वेरी मेटालिक खुशबू, that is the Khushboo of ambroxan that you get.
Now that is something जो एम्ब्रॉक्सिन खुशबू होती है वही एक परफ्यूम को बहुत ज़्यादा पुश करती है, उसे बहुत ज़्यादा मास अपीलिंग बनाती है, बहुत ही, अ, मस्की काइंड ऑफ अ टोन उसको देती है। And the opening of this fragrance is amazing. ये फ्रेग्रेंस मैं ऑफिस दो बार लेके जा चुका हूँ, दोनों बार all the females have loved it. मेरे एक ऑफिस कलीग को उसने ये लगाया था, वो घर गया, उसकी मम्मी ने उसे कहा आज तू बहुत ही बेहतरीन परफ्यूम लगा के आया है। So you can understand that this is a mass pleasing DNA. Of course, Dior Sauvage का डीएनए है, मास प्लीजिंग तो है ही। तो ऐसे ही शुरू होता है, bergamot, some pepper and a lot of ambroxan with slight oiliness. Then, then it goes into the mid. यहाँ पे इसका जो एम्ब्रोक्सन है ये सेंटर स्टेज ले लेता है एंड ये एम्ब्रोक्सन रहा, जस्ट हल्का सा नीचे इसके थोड़ा सा अभी भी आपको सिट्रसी टोन मिलेगा। So a citrus based heavy ambroxan tone is what you get in the middle of it. Yes. Now ambroxan again remains very sweet, right? एक मिठास होती है एम्ब्रोक्सन में, जैसा कि एम्बरग्रिस में भी होती है। यहाँ पे इसका पेपरी जो एलिमेंट है वो इतना प्रोमिनेंट नहीं रह जाता, बट वही मेटालिक हल्की सी टोन, मीठे होने के साथ साथ हल्का सा बर्गमॉन्ट का टच उसमें बरकरार रहता है। एंड टुवर्ड्स इट्स ड्राई डाउन, यहाँ पे लिखा हुआ है leather and cedar wood. To be honest I don't think so. There is a slight woody tone which comes with the ambroxan and that's it. ठीक है, तो इस तरीके से इसका ये जो पूरा फेज है। नाउ इसको मैंने लगाया था यहाँ पे, ठीक है, कल इस आ, नहीं, कल मैंने Patchouli Haze लगाया था यहाँ पे और यहाँ पे, आज मैंने Leather Noir लगाया यहाँ और यहाँ। With this also the projection remains for about an hour. ठीक है, घंटे भर की प्रोजेक्शन रहती है और मैं कहूँ भाई घंटा भर बहुत है ऐसी फ्रेग्रेंस के लिए प्रोजेक्ट करना। dior sauvage भी इतना ही प्रोजेक्ट करता है, वो भी आजकल पाँच से छः घंटे चलता है। तो ये तो पाँच सौ रुपये में तुम्हें dior sauvage मिल रहा है। And the reason I wanted to talk about this fragrance is because फिलहाल तो अलमारी मैंने बंद रखी है, बट मैंने लव चाइल्ड फ्रॉम मसाबा की बहुत बात की है। In my opinion this is a fragrance which can replace Love Child Masaba very easily. ठीक है, क्योंकि वो पंद्रह सौ रुपये तक की आती है, कभी हज़ार की हो जाती है, बट ये पाँच सौ रुपये का हंड्रेड एम एल आता है। तो you don't have to think before wearing this fragrance. इसको office, school, college, gym, date, wherever the hell you want, आप इसको लगा सकते हो। तो एक सवा घंटा projection, longevity again six to eight hours and it pushes slightly beyond that. Musky last में बिल्कुल एक मस्की सा टोन है, मेरे को लेदर एंड सीडर वुड नहीं मिला, बट हल्का सा मस्की और वुडी हल्का सा नोट है, वो लास्ट में रह जाता है जो आपके नौवें घंटे पे जाएगा, नौवें दसवें घंटे पे जाएगा, बट वो इतना फेड है कि उसको कंसिडर नहीं करते हैं। तो six to eight hours good longevity, even on the skin for me it lasted for about five hours. और मेरे हल्के हल्के बाल भी हैं तो बालों पे क्या होता है ना, थोड़ी सी फ्रेग्रेंस टिक जाती है। Same goes for Patchouli Haze also. तो four five hours good in my opinion. ये दो फ्रेग्रेंसेस मुझे लगा यहाँ यहाँ पे अजमल ने थोड़ा ढंग का काम किया कि पाँच सौ रुपये में आपको ऐसे फ्रेग्रेंसेस दिलाए। मैंने पहले भी अजमल के इस रेंज के फ्रेग्रेंसेस ट्राई किए, मुझे उतना मज़ा कभी नहीं आया था इस प्राइस रेंज के मैं कह रहा हूँ, बट यहाँ मुझे लगा कि द वर्क जो किया गया है वो बहुत ही बेहतर था। So yeah, that was my take on the Artisan series of uh, Ajmal. इन दोनों perfumes के जो लिंक्स हैं मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दूंगा। Thank you so much for watching this video. 200 subscriber इस वीडियो पे करोगे तो इनका गिव अवे कर दूंगा। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना, कमेंट सेक्शन में बताना और किन चीज़ों पे वीडियोस देखनी है। Thank you so much, take care, bye bye.